नमस्कार, ABNN news में आपका बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं सुरेश झा। महाराष्ट्र सरकार के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख पर जो गंभीर आरोप लगे थे, उनकी सीबीआई जांच शुरू हो चुकी है। अब सीबीआई जांच शुरू हुई है तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। लेकिन अनिल देशमुख को यह जांच नागवार गुजर रही है। उन्होंने बॉम्बे हाई कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दे डाली। सुप्रीम कोर्ट ने मामले की गंभीरता को देखा, सुना और एक झटके में उस याचिका को खारिज कर दिया। उन्होंने कहा कि जब आपने कुछ किया नहीं है तो आपको डर किस बात का है। अब जांच होगी, अब जो भी इस पर कल्पित होगा वो कानून के नजर में दोषी ठहराया जाएगा। आज इसी विषय पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के पूर्व एक्टिंग सेक्रेटरी हैं रोहित पांडे। आइए इनसे बातचीत करते हैं। सर, अनिल देशमुख को डर किस बात का है?
देखिए, अभी आपने कहा कि गंभीर आरोप लगाए गए हैं, तो गंभीर आरोप लगाने का मतलब हुआ कि गंभीरता से जांच होनी चाहिए, जिसकी गंभीरता सुप्रीम कोर्ट ने भी दिखाई कि सीबीआई इंक्वायरी अगर हो रही है तो उनको किस बात का डर है, ये एक सवाल है। अगर अनिल देशमुख जी को लगता है कि ये जो गंभीर आरोप है इसकी जांच, निष्पक्ष जांच हो करके और इसका दूध का दूध पानी का पानी हो जाए, तो मुझे लगता है कि उन्हें डरना नहीं चाहिए, सामना करना चाहिए। जो भी प्रिलिमिनरी इंक्वायरी हो रही है, इन्वेस्टिगेशन हो रहा है, उसमें उनको शामिल होना चाहिए और उनमें वहाँ पे सीबीआई के सामने अपनी बात रखनी चाहिए।
लेकिन सर, जिस तरह से महाराष्ट्र सरकार भी उनके समर्थन में पहुंची है, उन्होंने भी इस बात का समर्थन किया अनिल देशमुख की बात का कि वो भी चाहती कि सीबीआई इंक्वायरी नहीं हो, क्योंकि बॉम्बे हाई कोर्ट में जो मामला डाला गया था, जनहित याचिका डाली गई थी, उसके आधार पर सीबीआई जांच की बात हुई है। उनका ये कहना कि बॉम्बे हाई कोर्ट ने सरकार का पक्ष नहीं सुना, क्या ये जरूरी होता है?
देखिए, मैं आपको बताऊं, सरकार का पक्ष सुनना एक तरीके से कहीं ना कहीं कोर्ट एक अपने अपने उसमें लेता है। आप जब भी पार्टी बनाते हैं तो सरकार अपनी पक्ष अपनी रखती है, और ऐसे मामले में जहां पे ये लग रहा है कि अगर सरकार खुद बायस्ड है, जो उन्हीं का ही वो नुमाइंदा था और आज नहीं है, तो वो अपनी बात रखना चाहते थे, रख सकते थे, ऐसे इसमें कोई बहुत बहुत बड़ी बात नहीं थी। लेकिन यह है कि कानून ये कहता है कि अपनी बात रखने के लिए वो स्वतंत्र है, तो वो रख सकता था वहाँ पे।
चलिए सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ये जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के पूर्व एक्टिंग सेक्रेटरी रोहित पांडे जो हमारे साथ बातचीत कर रहे थे। अनिल देशमुख को डर है कि कहीं मामला खुल ना जाए। मामला तो खुलेगा क्योंकि बात निकली है तो बहुत दूर तक जाएगी। अब सीबीआई के सामने सबसे बड़ी चुनौती इस बात की कि इस मामले के अंदर गंभीरता को देखते हुए गंभीर से जांच करना है और जो भी इसमें कल्पित हो उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करनी है। कैमरा पर्सन राहुल के साथ सुरेश झा, ABNN news, Delhi.